रतनलाल सी बाफना ज्वेलर्स जहां विश्वास की परंपरा है।
नमस्कार, मैं हूं आनंद शर्मा और आप देख रहे हैं इंडिया आप तक समाचार। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को दबाइए ताकि नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। अभी कश्मीर में आतंकी हमला हुआ फिर से और तीन पुलिस वाले मारे गए, कई जवान जो थे वो घायल हो गए। इंडिया आप तक न्यूज़ परिवार की ओर से उन सभी को श्रद्धांजलि। खबर के अंदर की खबर तो ये है कि ऐसे हमले क्यों हो रहे हैं और लोग जो हैं वो चर्चा कर रहे थे। मैं सफ़र में था और सफ़र के दौरान जो लोग बातचीत कर रहे थे वो ये बातचीत कर रहे थे कि ऐसा क्यों हो रहा है। इंडिया में जब चुनाव आता है तभी इसी तरह के आतंकी हमले आखिर क्यों होने लगते हैं। कौन है जो इस तरीके का आतंकी हमला कर अपने आप को फंसाना फ़ायदा पहुंचाना चाहता है या फिर देश के लोगों को बहकाना चाहता है? कौन है ऐसा? ये सभी चर्चा कर रहे थे। पुलवामा हमला भी हुआ था देश में जब चुनाव था पहले, तब पुलवामा हमला भी हुआ था और इसी तरीके से बस में हमला हो गया था, कई जवान शहीद हो गए थे। फिर से देश में कई जगहों पर चुनाव है, उत्तर प्रदेश का चुनाव है और कहा जाता है कि उत्तर प्रदेश की राजनीति ही पूरे देश की राजनीति चलाती है, तो एक बड़ा महत्व है उत्तर प्रदेश के चुनाव को। और अभी चुनाव के दौरान ये जो आतंकी हमला वगैरह वगैरह है, हिंदू मुस्लिम पाकिस्तान हिंदुस्तान, ये सभी चीज़ें करना बहुत ख़राब और बहुत बुरी बात है। चुनाव लड़ना है तो विकास पर लड़िए, जो आपने काम किया है उस पर लड़िए, जो आप काम कर सकते हैं उस पर लड़िए, जो गलतियां पीछे हो गई उसको सुधारने के लिए लड़िए। लेकिन कोई भी पार्टी हो, इस तरीके से चुनाव कभी न लड़ें, देश को गुमराह ना करें किसी भी तरीके से। और जब चुनाव आता है तभी इस तरीके की खबरें आने लगती है। ये बहुत शर्मनाक है भारत के लिए। भारत में जब जब चुनाव आता है, भले साला गली मोहल्ले का चुनाव क्यों नहीं हो, ऐसा ही होता है कि गली मोहल्ले के चुनाव में भी कुछ ना कुछ ऐसी तिगड़म लगा दी जाती है कि लोगों का माइंड डाइवर्ट हो जाता है, लोग सांप्रदायिक बन जाते हैं और प्रॉब्लम्स क्रिएट होने लगती है। तो जब भी चुनाव हो बहुत अच्छे तरीके से हो, शांति के साथ हो, यही अपील करना चाहूँगा। देशवासियों, अपनी अकल लगाओ, किसी के भी दिखावे में मत जाओ। जय हिंद।
प्रामाणिकता, शुद्धता आणि पारदर्शकतेचे प्रतीक म्हणजेच रतनलाल सी बाफना ज्वेलर्स, जहां विश्वास की परंपरा है।